नमस्कार दोस्तों, GRS Technical में आपका स्वागत है। मैं राहुल सिंह संक्षिप्त जीवन परिचय महामहिम Dr. Rajendra Prasad का लेकर आ चुका हूं, जो कि काफ़ी रोचक है। आइए सुनते हैं। Dr. Rajendra Prasad का जन्म 3 दिसंबर अठारह सौ चौरासी को बिहार के सिवान जिले के जीरादेई गांव में हुआ था। उनके पिता का नाम महादेव सहाय और माता का नाम कमलेश्वरी देवी था। Dr. Rajendra Prasad स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे। वह उस संविधान सभा के अध्यक्ष थे जिसने संविधान की रूपरेखा तैयार की। उन्होंने कुछ समय के लिए स्वतंत्र भारत की पहली सरकार में केंद्रीय मंत्री के रूप में सेवा की थी। राजेंद्र प्रसाद गांधी जी के मुख्य शिष्यों में से एक थे और उन्होंने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। राजेंद्र प्रसाद अपने भाई बहनों में सबसे छोटे थे। पाँच वर्ष की आयु में राजेंद्र प्रसाद को उनके समुदाय की प्रथा के अनुसार उन्हें एक मौलवी के यहाँ सुपुर्द कर दिया गया, जिसने उन्हें फारसी सिखाई। बाद में उन्होंने हिंदी और अंक गणित सिखाई गई। मात्र 12 से 13 वर्ष की आयु में उनका शादी राजवंशी देवी से कर दिया गया। राजेंद्र प्रसाद एक प्रतिभाशाली छात्र थे। उनके जीवन काल में शिक्षकों ने लिखा था, examinee is better than examiner. उन्होंने कलकत्ता विश्वविद्यालय की प्रवेश परीक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त किया और उन्हें तीस रुपये मासिक छात्रवृत्ति दिया गया। वर्ष 1902 में उन्होंने प्रसिद्ध कलकत्ता प्रेसिडेंसी कॉलेज में प्रवेश लिया। यहाँ उनके शिक्षकों में महान वैज्ञानिक जगदीश चंद्र बोस और माननीय प्रफुल्ल चंद्र राय शामिल थे। बाद में उन्होंने विज्ञान से हटकर कला के क्षेत्र में एमए और कानून में मास्टर्स की डिग्री पूरी की। इस बीच वर्ष 1905 में अपने बड़े भाई महेंद्र के कहने पर राजेंद्र प्रसाद स्वदेशी आंदोलन से जुड़ गए। वह सतीश चंद्र मुखर्जी और बहन निवेदिता द्वारा संचालित डॉन सोसाइटी से भी जुड़े। और उनका राजनीतिक जीवन बहुत ही रोचक है। भारतीय राष्ट्रीय मंच पर महात्मा गांधी के आगमन ने Dr. Rajendra Prasad को काफ़ी प्रभावित किया। जब गांधी जी बिहार के चंपारण जिला में तथ्य खोजने के मिशन पर थे, तब उन्होंने राजेंद्र प्रसाद को स्वयंसेवकों के साथ चंपारण आने के लिए कहा। गांधी जी ने जो समर्पण, विश्वास और साहस का प्रदर्शन किया, उससे Dr. Rajendra Prasad काफ़ी प्रभावित हुए। गांधी जी के प्रभाव से Dr. Rajendra Prasad का दृष्टिकोण ही बदल गया। उन्होंने अपने जीवन को साधारण बनाने के लिए अपने सेवकों की संख्या कम कर दी। उन्होंने अपने दैनिक कामकाज जैसे झाड़ू लगाना, बर्तन साफ करना खुद शुरू कर दिया, जिसे वह पहले दूसरों से करवाते थे। गांधी जी के संपर्क में आने के बाद वह आज़ादी की लड़ाई में पूरी तरह से मशगूल हो गए। उन्होंने असहयोग आंदोलन में सक्रिय रूप से भाग लिया। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को 1930 में नमक सत्याग्रह में भाग लेने के दौरान गिरफ्तार कर लिया गया। 15 जनवरी 1934 को जब बिहार में एक विनाशकारी भूकंप आया तब वह जेल में थे। जेल से रिहा होने के दो दिन बाद ही राजेंद्र प्रसाद धन धन जुटाने और राहत के कार्यों में लग गए। वायसराय के तरफ से भी इस आपदा के लिए धन एकत्रित किया गया। राजेंद्र प्रसाद ने तब तक तीस लाख अस्सी हजार राशि एकत्रित कर ली थी और वायसराय इस राशि का केवल तिहाई हिस्सा ही जुटा पाए। राहत का कार्य जिस तरह से व्यवस्थित किया गया था, उसने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के कौशल को साबित किया। इसके तुरंत बाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बम्बई अधिवेशन के लिए अध्यक्ष चुना गया। उन्होंने उन्नीस सौ उनचालीस में नेताजी सुभाष चंद्र बोस के इस्तीफा के बाद कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में निर्वाचित किया गया। जुलाई 1946 को जब संविधान सभा को भारत के संविधान के गठन की जिम्मेदारी सौंपी गई, तब डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को इसका अध्यक्ष नियुक्त किया गया। आज़ादी के ढाई साल बाद 26 जनवरी 1950 को स्वतंत्र भारत का संविधान लागू किया गया और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत के प्रथम राष्ट्रपति के रूप में चुना गया। राष्ट्रपति के रूप में अपने अधिकारों का प्रयोग उन्होंने काफ़ी सूझबूझ से किया और दूसरों के लिए एक नई मिसाल कायम की। राष्ट्रपति के रूप में अपने कार्यकाल के दौरान उन्होंने मित्रता बढ़ाने के इरादे से कई देशों का दौरा किया और नए रिश्ते स्थापित करने की मांग की। राष्ट्रपति के रूप में 12 साल के कार्यकाल के बाद वर्ष उन्नीस सौ बासठ में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सेवानिवृत्त हो गए और उन्हें देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया। सेवानिवृत्ति के बाद अपने जीवन के कुछ महीने उन्होंने पटना के सदाकत आश्रम में बिताए। 28 फरवरी उन्नीस को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का देहांत हो गया। दोस्तों, ये महान विभूति को गर्व से हम कह सकते हैं भारत के लिए एक स्वर्णिम अध्याय हैं। इन्हें अवश्य नमन करें और इनके जीवन आचरण को अपने मार्ग का उद्देश्य बनाकर इन पर क्रियान्वयन करें। जय हिंद, वंदे मातरम।